Hello friends, welcome to my YouTube channel TRENDONOMICS BY HARSH DIXIT. So bank nifty में आई तूफान तेजी। क्या कहा था कल की वीडियो में, क्या कहा था? बैंक्स फाइनेंशियल्स में आएगी तूफान तेजी। यस, कल के वीडियो में यही कहा था और आज 1100 पॉइंट ऊपर bank nifty, बैंकिंग स्टॉक्स सारे भाग गए हैं। तो आपको ऐसे ही धुआंधार स्टॉक्स एनालिसिस चाहिए तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर आप नए हो चैनल में, yes subscribe to this channel, yes, क्योंकि आपको सारे सही वाले स्टॉक्स कहाँ मोमेंटम आने वाला है ये सब यही मिलेगा, राइट। तो I am going to discuss couple of more stocks today. बहुत सारे स्टॉक्स डिस्कस करूंगा, बहुत सारे आ, मैं लेवल डिस्कस करूंगा nifty bank nifty के क्या होगा आगे, right. And this is going to be very interesting video, watch the और वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लाइक करो, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, क्योंकि सबको मिलने चाहिए स्टॉक्स, राइट। आज जो bank nifty में मूव है, क्या कल nifty में वैसी मूव आएगी क्या, चांसेस है क्या, तो वो सब मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, लाइक करो, राइट। और follow me on Twitter, live market में बहुत सारे मैं चार्ट्स डालता हूँ, अपडेट्स डालता हूँ nifty bank nifty पे। यस, ये मेरा हैंडल है और यहाँ पे आप फॉलो कर सकते हो। और मेरे ट्विटर पे ही बायो में आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, आपको यहाँ पे देखो मैं बहुत सारे चार्ट्स डालता हूँ यहाँ पे भी और लेवल्स देता हूँ, डिस्कशन करता हूँ, तो यहाँ पे आप ज्वाइन कर लो टेलीग्राम में, राइट, ओके। और elliott wave का बुक चाहिए आपको फ्री, तो मैंने ऑलरेडी हाईलाइट सेक्शन में डाल दिया है। और हाईलाइट सेक्शन थोड़ा स्क्रॉल करना पड़ेगा, चार पांच ट्वीट नीचे, वहाँ पे पूरा बुक आपको elliott wave का मिल जाएगा। हमारे वेबसाइट पे भी मैंने यहाँ पे फ्री बुक का लिंक दिया है, ये वाला, फिर फ्री कोर्स भी है, पूरा बुक यहाँ पे पढ़ सकते हो elliott wave इंटरनेशनल की वेबसाइट से। It's a wonderful book. क्या लग रहा है तो मार्केट कहाँ जाएगा? तो <clears throat> आज nifty स्लाइटली निगेटिव है, हाँ nifty में तेजी आई नहीं, bank nifty में धुआंधार तेजी आ गई, राइट। तो nifty में क्या होगा, तो कुछ कुछ लोग बोल रहे हैं nifty नीचे आएगा, टॉप हो रहा है। आज ओवरऑल ब्रॉड मार्केट में बहुत वीकनेस था। आज मीन स्टॉक्स गिरे भी है, पीएसयू के स्टॉक्स गिरे हैं, रियल रियल एस्टेट के स्टॉक्स गिरे हैं, और मीन्स बहुत सारे सेक्टर्स में आज गिरावट आई है। एक ही सेक्टर था आज का तगड़ा घोड़ा था, बैंक्स, जो हमने कल डाला था। यस, बैंक और फाइनेंशियल्स। तो आपको ऐसे ही स्टॉक चाहिए तो ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा सबको शेयर करो और ये वीडियो एंड तक देख लो, क्योंकि आज मैं वापस नए स्टॉक देने वाला हूँ। और एक्चुअली वो स्टॉक मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ पहले वाले वीडियो में, वहां से ऊपर आए ही है और भी ऊपर जाएंगे। IT के स्टॉक्स डिस्कस कर रहा हूँ कि IT में क्या होगा। IT में तगड़ी तेजी होगी। मैंने ऑलरेडी एक वीक पहले ही IT discuss किया था और वहां से ऊपर आया ही है, बट आज मैं वापस डिस्कस करूंगा क्योंकि बहुत लंबा रैली आने वाला है IT में।
तो nifty में पहले डिस्कस करते हैं। तो क्या वेव काउंट है? वेव काउंट हमारा सेम है। देखो यहाँ पे फिफ्टीन थाउजेंड से फर्स्ट और सेकंड वेव के बाद यहाँ पे अभी हम लोग थर्ड वेव एक्सटेंशन में जा रहे हैं। तो थर्ड वेव में वन टू थ्री फोर हो गया, ये ब्रॉडर वेव काउंट है, और फिफ्थ वेव में जा रहे हैं। तो कुछ कुछ लोग बोलेंगे कि हाँ फिफ्थ वेव यहाँ, यहाँ पे खत्म हो जाएगा, ये वो। फिफ्थ वेव खत्म नहीं होने वाला, फिफ्थ वेव एक्सटेंड होने वाला है। कहाँ तक जाएगा? देखो मिनिमम टारगेट मेरा ट्वेंटी फाइव फाइव हंड्रेड का है फिफ्थ वेव का, और आइडियली मेरा टारगेट twenty six thousand five hundred से ट्वेंटी सेवन थाउजेंड तक का जाएगा फिफ्थ वेव का। यस, बहुत जबरदस्त तेजी आने वाली है मार्केट में, क्योंकि यस, और नॉन स्टॉप आएगी। जैसे यहाँ पे देखो ये वाली तेजी आई है ना, वैसी ही तेजी नॉन स्टॉप तेजी आएगी nifty में, मार्केट में, और लोग देखते रह जाएंगे कि भाई कैसी तेजी आ रही है। क्या नीचे आएगा क्या, यहाँ से नीचे आएगा क्या? तो मुझे तो नहीं दिखता भाई नीचे आते हुए। आज, आज तो लास्ट में ठोक दिया मार्केट, और सुबह भी नीचे आया था, फिर, अ, न्यू हाई कर दिया। देखो एक चीज, देखो एक चीज समझ लो, मार्केट हाई पे हाई बना रहा है, nifty हाई पे हाई बना रहा है, तो उसको इग्नोर मत करो, right. Slowly slowly inching upwards, high पे हाई बना रहा है। ये अभी फिफ्थ वेव में एक्सटेंशन में जा रहा है, थर्ड वेव चालू है। आइडियली हमारा क्या वेव काउंट है देखो अभी, और आरएसआई देखो, मार्केट आइडियली यहाँ ये दिन से तो ऑलमोस्ट फ्लैट जगह पे ही है मार्केट, राइट। ट्वेंटी थ्री थ्री सिक्सटी आज थोड़ा ऊपर है, मीन थोड़ा नहीं, अच्छा खासा ऊपर है, ट्वेंटी थ्री फाइव हंड्रेड में है, हंड्रेड वन फिफ्टी पॉइंट ऊपर है। बट आरएसआई देखो, यहाँ पे आरएसआई कितना था, सेवेंटी था, और आज आरएसआई कितना है, आज आरएसआई फिफ्टी सिक्स पे है। आवरली का बोल रहा हूं मैं, राइट। और डेली में ओवरबॉट में है क्या, तो डेली में आरएसआई ओवरबॉट में नहीं है। तो भाई डेली में जब तक ओवरबॉट में नहीं आता तो मार्केट में फॉल अच्छा खासा करेक्शन नहीं आएगा nifty में। हाँ, डेली में ओवरबॉट के ऊपर चला जाता है, यहाँ पे सेवेंटी के ऊपर चला जाता है, तो एक बार थोड़ा बहुत करेक्शन आ सकता है, बट डेली में नहीं है। और आवरली में तो <laughs> ओवरबॉट से नीचे आ गया विदाउट एनी मीनिंगफुल डिप। यही तो लफड़ा है ना भाई, यही तो मेन गेम है, साइडवेज ले जाते हैं और मार्केट nifty आरएसआई को नीचे लेते हैं। तो अभी क्या वेव काउंट है, तो मेरा तो वेव काउंट अभी भी सेम है। यहाँ पे वन हो गया, यहाँ पे टू हो गया। एक अल्टरनेट मैंने सोच के रखा था कि क्या यहाँ पे वन हो रहा है, बट नहीं, वो वेव काउंट नहीं है, राइट। वेव काउंट मेरा वही है, यहाँ पे वन हो गया, यहाँ पे टू हो गया, और थर्ड वेव में यहाँ से जा रहा है। तो थर्ड वेव में अभी क्या हो रहा है, ओके, थर्ड वेव में अभी इंट्राडे पे दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे तो मैंने one two three four five marking की है। तो आज सुबह मैंने एक बार प्रॉफिट बुकिंग कर लिया था nifty में, राइट, खुलते किया था। क्यों? क्योंकि कल मैं, मैंने डिस्कस किया था कि यहाँ पे फिफ्थ वेव ऊपर जाएगी। देखो कल भी हमने यही डिस्कस किया था, यहाँ से वन टू थ्री फोर और फिफ्थ ऊपर जा रही है, दिख रहा है। क्या खत्म होगा वहां पे? नहीं, खत्म नहीं हो रहा है वहां पे। वहां पे वहां पे सिर्फ थर्ड का फर्स्ट वेव हुआ। मीन्स ये क्या हुआ यहाँ पे, ये वेव टू खत्म हो गई, उसके बाद थर्ड वेव में फर्स्ट और सेकंड हो रहा है। थर्ड का फर्स्ट यहाँ पे हो गया और थर्ड का सेकंड वेव इस पे यहाँ पे आज खत्म हो रहा है। ये फ्लैट करेक्शन है, रनिंग फ्लैट करेक्शन दिख रहा है मुझे, आ, जो कि एक्सपांडेड फ्लैट भी हो सकता है और थोड़ा नीचे जा सकता है, उसके लिए कुछ नहीं। मैंने लॉन्ग कैरी किया है। हाँ, क्यों मैंने लॉन्ग कैरी किया? मुझे लग रहा है कि रनिंग फ्लैट करेक्शन कंप्लीट हुआ। तो मैंने आज क्या किया, मेरा देखो सिंपल है स्ट्रेटजी, मैं और वीकली ऑप्शन ट्रेडर हूँ, तो कल मैं लॉन्ग कैरी करके गया था, आज सुबह खुलते ही मार्केट नीचे आ गया, राइट। खुलते ही मार्केट नीचे आया तो मुझे थोड़ा वहां पे डाउट आ गया कि भाई नहीं, शायद वो फाइव वेव्स कंप्लीट हुए, तो एक बार मैंने प्रॉफिट बुकिंग कर दिया nifty में, राइट। एक बार प्रॉफिट बुकिंग यही सेकंड कैंडल में ही प्रॉफिट बुकिंग कर दिया था। फिर नीचे आ रहा था, मैं देख रहा था कि ओके क्या हो रहा है, साइडवेज जा रहा है। यहाँ पे मैंने वापस लॉन्ग कर दिया ये कैंडल में, लगा के करेक्शन में भी इंट्राडे का खत्म हुआ है, तो यहाँ पे लॉन्ग कर दिया मैंने ये कैंडल में, और मेरा स्टॉप लॉस था ये ये कैंडल का लो, प्रीवियस कैंडल का लो, देखो ये वाला आइडियली ये था स्टॉप लॉस, फिर उसको मैंने यहाँ पे शिफ्ट कर डाला। फिर मेरा स्टॉप लॉस कहाँ पे कटा, मेरा लॉन्ग क्वेस्ट मैंने वापस लॉन्ग किया था इंट्राडे में, राइट। एक बार यहाँ पे काटा था, सेकंड कैंडल में ही काटा था, और मैंने वापस यहाँ पे लॉन्ग लिया था ये कैंडल में, आइडियली ये कैंडल में लॉन्ग लिया था, और यही कैंडल के लो के नीचे देखो ये वाली जो है मेरा स्टॉप लॉस कट गया, क्योंकि यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस ये कैंडल में कट गया। यहाँ पे क्यों कटा, अभी सिंपल है, देखो ये ट्रायंगल बना रहा है यहाँ पे और ब्रेकडाउन दे रहा है, ब्रेकडाउन दे रहा है बराबर, तो लॉन्ग काट दिया, सिंपल है। लॉन्ग रखने में कोई ये बात ही नहीं है, क्योंकि मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि एक बार फाइव वेव्स तो कंप्लीट हुए, तो फाइव वेव्स कंप्लीट होने के बाद करेक्शन आएगा, राइट। तो मीन्स एक्सटेंशन में नहीं जा रहा है फिफ्थ वेव, तो करेक्शन में जाएगा, तो नीचे कहाँ तक आ सकता है, तो नीचे आ, ये ये वेव तक आ सकता है, वेव टू तक आ सकता है, और वो आया भी, तो इसलिए मैंने काट दिया लॉन्ग्स यहाँ पे ये कैंडल में, ये देखो मेरा स्टॉप लॉस कटा। फिर मैंने वापस मैंने लॉन्ग किया था, कहाँ पे किया था मैंने, ये कैंडल में, ये कैंडल में ये स्टॉप लॉस से लॉन्ग किया, राइट, क्योंकि यहाँ पे मुझे दिखा एबीसी करेक्शन कंप्लीट हो गया, राइट। वहां से ऊपर आया मार्केट, न्यू हाई पे गया। आइडियली मैंने यहाँ पे एक बार वापस लॉन्ग काटा था, क्यों? क्योंकि मुझे यहाँ पे शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम पे फाइव वेव्स कंप्लीट दिख रही है, यहाँ पे जहाँ पे मैंने ए मार्क किया है, तो फाइव वेव्स के बाद एक करेक्शन तो आएगा, और मैं ऑप्शन बायर हूँ, और मेरे कल की एक्सपायरी के ऑप्शन थे, कल की एक्सपायरी के ऑप्शन थे, तो यहाँ पे एक बार प्रॉफिट बुक करना बनता है, क्योंकि वेव इंट्राडे पे अगर वेव टू भी आती है तो इसमें डिप करेक्शन डिप आता है और ऑप्शन का भुरता बन जाता है। <laughs> ऑप्शन यहाँ से तो मेरा ऑप्शन ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट नीचे आया, यहाँ से nifty नीचे नहीं आया लेकिन ऑप्शन तो फोर्टी परसेंट नीचे आया मेरा वीकली ऑप्शन, तो मीन्स यहाँ पे इसलिए काटना सही बनता है, राइट।
तो मैंने वापस मैंने लॉन्ग कब किया, मैंने यहाँ पे लॉन्ग किया। जब यहाँ पे ब्रेकआउट आ रहा था ना, ये वाली कैंडल में ये दिख रहा था मुझे, देखो ट्रेंड चैनल ब्रेक हो रहा है, तो यहाँ पे लॉन्ग किया चुपचाप, और ये कैंडल में लॉन्ग एग्जिट मारा। एक बार मैं बोला चलो एक बार प्रॉफिट बुकिंग कर देता हूँ यहाँ पे, ये वाला आइडियली यहाँ पे ही ये कैंडल में ही मेरा लॉन्ग एक बार कट गया था। उसके बाद मैंने लॉन्ग अभी लेके गया हूँ लास्ट में। ओके, ये मैं क्या डिसाइड डिस्कस कर रहा हूँ, मैं क्यों डिस्कस कर रहा हूँ लॉन्ग कैसे करना है। आप अगर ऑप्शन बायर हो ना तो उनके लिए मैं डिस्कस कर रहा हूँ, मैं स्टॉक्स भी देने वाले हूँ, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, स्टॉक्स भी देने वाला हूँ, लेकिन ऑप्शन बायर आप देख लो कैसे मैं करता हूँ। देखो यहाँ पे फाइव वेव्स कंप्लीट हुए थे, इसलिए मैंने एक बार पोजीशन काट दी सेकंड कैंडल में ही। उसके बाद मुझे लगा कि शायद फिफ्थ एक्सटेंड होगा तो, तो मैंने एक बार बना ली थी पोजीशन, लेकिन यहाँ पे स्टॉप लॉस काट दिया उसका, सिंपल। यहाँ पे स्टॉप लॉस कटा, फिर मेरा नेक्स्ट लॉन्ग बना यहाँ पे, एक बार यहाँ पे काट दिया, यहाँ पे नेक्स्ट लॉन्ग बना मेरा, और मेरा यहाँ पे मैंने लॉन्ग काट दिया, राइट। लॉन्ग काट दिया, सोच रहा था कि हाँ चलो एक बार रिटेस्ट को आएगा उसके बाद ऊपर जाएगा तो मैं ले लूंगा वापस, लेकिन वो तो मार्केट नीचे ही चला गया, राइट। तो ये पैटर्न क्या बना है अभी, ये पैटर्न बना है ए बी और सी। क्या सी वेव कंप्लीट हुआ है? तो मेरे ख्याल से तो हुआ है, most probably C wave complete यहाँ पे हुआ है और ऊपर जाना चाहिए। तो मैंने लॉन्ग का रिस्क ले लिया है, छोटा रिस्क लिया है बट ले लिया है। और अगर कल इसके ऊपर जाएगा फाइव फोर्टी फाइव फिफ्टी के ऊपर, तो फिर मीन्स वो कंफर्मेशन मिलेगा नेक्स्ट वेव के लिए, एक्सपायरी में नेक्स्ट वेव के लिए। तो कल थर्ड वेव आएगी, थर्ड ऑफ थर्ड आएगी, राइट। कौन सी आएगी? थर्ड ऑफ थर्ड आएगी कल। ये देखो ये वन हो गया, ये टू हो गया, फिर थ्री ऑफ थ्री आएगी। कब आएगी कंफर्मेशन उसका कब मिलेगा? जब हम ये लेवल के ऊपर फाइव फिफ्टी फाइव सिक्सटी के ऊपर क्रॉस करेंगे तो हमें कंफर्मेशन मिलेगा, और उसके ऊपर सस्टेन होना चाहिए, ऑब्वियसली सस्टेन होना इंपॉर्टेंट है। तो एक बार कल अगर फाइव फिफ्टी के ऊपर क्रॉस कर देता है तो मेरा ये यही स्टॉप लॉस रहेगा फाइव हंड्रेड का, राइट। और फिर मैं राइड करूंगा उसको ऊपर के लिए, राइट। और अगर नीचे जाता है तो फिर देखेंगे कहाँ, मीन्स कहाँ खुलता है, कहाँ काटना है, जो भी है, राइट। आइडियली ये देखो ये लेवल <clears throat> के नीचे मार्केट जाना नहीं चाहिए, ये लेवल के नीचे मार्केट आइडियली जाना नहीं चाहिए। अगर जाता भी है, नहीं जाएगा, हाँ जाता भी है तो एक बार मैं काट दूंगा, बट मीन्स नीचे आता है तो ये यहाँ पे सपोर्ट मिलेगा, मार्केट नीचे आता है तो यहाँ पे सपोर्ट मिलना चाहिए। अभी देखते क्या होता है, कल क्या होगा पता नहीं। लॉन्ग तो लेके गया हूँ हिम्मत करके, थोड़ा जुगाड़ करके, बट let's see, कल मोस्टली इसके ऊपर ही खुलना चाहिए। Bank nifty तो bank nifty कल क्लियरली बोला था ना, क्लियरली बोला था मैं कि bank nifty में आएगी तेजी, और तेजी आ गई। मीन्स ये कैसे डिसाइड कर रही है nifty का, मैं डिस्कस डिसाइड कैसे कर रहा हूँ कि ये लॉन्ग काटा, ये अभी ये तो मैंने अभी आज के वीडियो में आपको दिखा बता दिया कि क्या कर रहा हूँ मैं ऑप्शन बायर। बट आपको प्रॉपरली अगर सीखना है, मीन्स कैसे nifty ट्रेड करना है, क्या करना है, तो ऑब्वियसली आपको सिस्टम चाहिए elliott wave का। देखो ये सारे पैटर्न आपको जिगजैग, फ्लैट, ट्रायंगल ये सब सीख जाओगे, लेकिन उसको ट्रेड कैसे करना है, जैसे अभी मैंने बताया आपको कि मैं कैसे ट्रेड करता हूँ, मीन्स वो क्यों किया मैंने अभी इतना डिटेल में नहीं बता सकता ये वीडियो में, राइट, क्यों किया मैंने वो सब। आप elliott wave सीखोगे तो पता चलेगा कैसे ट्रेड करना है, वो सीखना है तो आप मेरा कोर्स कर सकते हो elliott wave का। elliott wave है, प्राइस एक्शन भी है, दोनों कोर्स आपको अगर कंबाइन करने हैं elliott wave और प्राइस एक्शन, तो ये मैं सजेस्ट करूंगा डबल टू डबल टू में ले लो। इसके प्राइस अभी बढ़ने वाले हैं, वेव थर्ड आने वाली है प्राइजेस में। पूरा elliott wave और price action complete technical analysis यहाँ पे सीख सकते हो कैसे ट्रेड करना है। मेंटरशिप क्या है, मेंटरशिप नेक्स्ट नेक्स्ट मंथ में चालू होने वाला है। अभी ये बैच तो फुल है, मीन्स ऑलरेडी रनिंग है ऑन गोइंग, तो नेक्स्ट मंथ में जुलाई में सैटरडे संडे की बैच रहेगी, तो तभी आप ज्वाइन कर सकते हो। जुलाई की बैच अभी से ज्वाइन कर सकते हो। मैं क्योंकि आगे इसका भी प्राइस बढ़ाने वाला हूँ, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करने वाला हूँ। अभी बोल रहा हूँ मैं जुलाई से मैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करने वाला हूँ, तो आपको चाहिए तो तीस तारीख से पहले ही, क्योंकि एक जुलाई से तो प्राइस बढ़ जाएगा उसका, राइट। तो मेंटरशिप में आना है तो जल्दी से जल्दी आ जाओ, सिखा दूंगा। क्या है मेंटरशिप। देखो मेंटरशिप में एक बार पैसा भर के तीन बैच ज्वाइन कर सकते हो आप, पूरा सपोर्ट रहेगा, ग्रुप में ऐड किए जाओगे और वन ऑन वन क्वेरीज पूछ सकते हो, राइट। ये सारे, ये तो रिकॉर्डेड कोर्सेज है अपने, इसमें भी क्वेरीज एक बार पूछ सकते हो, बट यहाँ पे एकदम live to man to man conversion तो, और यहाँ पे ज़्यादा स्टूडेंट्स रहते नहीं है मेरे, राइट, क्योंकि one on one conversation possible होना चाहिए, इसलिए ज़्यादा स्टूडेंट में रखता नहीं हूँ बैच में, ओके। तो क्या लग रहा है मार्केट अभी, स्टॉक्स आपको चाहिए ना, तो nifty का तो मैंने बता दिया, देखो फाइव फिफ्टी के ऊपर जाता है एक बार, फाइव सिक्सटी के ऊपर तो थर्ड वेव आएगी मीन्स nifty की। और कल मुझे लग रहा है कल धमाका होगा, जैसे आज bank nifty में हुआ, bank nifty में हुआ कि नहीं आज, तो कल nifty में होगा। आज nifty क्यों नहीं हिला, तो भाई nifty में वेटेज है भाई, रिलायंस का वेटेज है वो नीचे था, एल एन टी का वेटेज है वो नीचे था, राइट, आईटीसी का थोड़ा बहुत वेटेज है वो भी आज थोड़ा नीचे था। तो मीन्स हैवी वेट में बैंक्स उसको ऊपर लेके जा रहे थे, IT flat था और आ, बाकी के नीचे आ रहे थे, तो इसलिए nifty किधर भी नहीं गया, नहीं, इसलिए nifty फ्लैट है आज। bank nifty के ऊपर है तो थर्ड वेव आ रही है। मैंने तो क्लियरली बोला है कि bank nifty में थर्ड वेव आ, आ रही है, बेयर्स भाई तुम चड्डी उतर जाएगी बेयर्स की, तुम शॉर्ट करो ही नहीं, तुम्हारी चड्डी उतर रही ना, सच में बोल रहा हूँ। तो bank nifty का भी मैंने इंट्राडे भी मैंने कैसे डिस्कस किया था सारे लेवल्स कैसे, तो थर्ड वेव आ रही है bank nifty की, राइट। यहाँ पे देखो क्या वेव काउंट है bank nifty में, फिफ्टीन मिनट चार्ट पे दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे one two three four five clear five wave दिख रहे हैं आपको, क्लियर दिख रहा है फाइव वेव। उसके बाद साइडवेज गया, हमने वही डिस्कस किया कि ये साइडवेज जा रहा है, आरएसआई को नीचे ला रहा है, ब्रेकआउट जब जब देगा ये रेंज के ऊपर तो फिर भाग जाएगा, यही डिस्कस किया था, राइट। तो वही हुआ, कल यहाँ पे ब्रेकआउट आ गया रेंज के ऊपर तो भाग रहा है bank nifty, भाग रहा है कि नहीं भाग रहा है, राइट। तो bank nifty भागा। मैंने एक बार यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग की सलाह दी थी, उसके बाद यहाँ पे जब आया वहाँ पे मैंने बोला कि वापस अभी बाउंस बैक करके मार्केट ऊपर जाएगा। देख लो मेरे टेलीग्राम चैनल में, ट्विटर में, दोनों जगह मैंने यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर दिया था और यहाँ पे मैंने बाइंग का वापस मैंने दिया था। अभी ये कौन सी वेव आ रही है, तो ये देखो ये वन हो गया, टू हो गया, थर्ड वेव में क्या थर्ड वेव हो गई इसकी, अभी वो थर्ड में एक्सटेंशन में जा रहा है, अभी पता नहीं वो थर्ड कंप्लीट हुई है नहीं हुई है, अभी don't know, may be third में है नहीं है, व्हाटएवर। तो bank nifty में शायद मीन्स ऐसे हो सकता है कि साइडवेज कल bank nifty लैग कर दे, nifty चला देंगे, right. May be third wave उसकी हो गई है और फोर्थ और फिफ्थ बाकी है अभी, राइट। फोर्थ फिफ्थ मीन्स ये एक्सटेंड करेगा बस, ये तो एक्सटेंड करने वाला है, राइट। तो bank nifty में कल शायद ज़्यादा स्कोप नहीं आए, I don't know, ये तो एक्सटेंशन मोड में जा रहा है। यहाँ पे ओवरबॉट तो है नहीं, पंद्रह मिनट का चार्ट है, आवरली पे क्या चल रहा है bank nifty में, तो ओके आवरली पे थोड़ा ओवरबॉट जोन में है bank nifty, ओके। तो थोड़ा सा केयरफुल रहो, शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के लिए बोल रहा हूँ। Short term traders sideways consolidation में वापस bank nifty जा सकता है। जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे जैसे कंसोलिडेशन में गया वैसा थोड़ा रेजिस्टेंस लेवल से ये वाला अभी रेजिस्टेंस लेगा, यहाँ पे फिफ्टी टू थाउजेंड के आसपास रेजिस्टेंस लेगा, वहां से मीन्स साइडवेज कंसोलिडेशन में bank nifty जा सकता है। तो अभी bank nifty रोक देंगे, nifty को चला देंगे, राइट। तो कल के लिए bank nifty मुझे इतना एक्साइटिंग नहीं लग रहा। मैंने आज bank nifty में मेरा एक बार प्रॉफिट बुकिंग कर दिया, राइट। तो कल के लिए मैं bank nifty में नहीं कर रहा हूँ क्योंकि शायद साइडवेज जाएगा कंसोलिडेशन रेंज में, तो कल मैं नहीं करूँगा bank nifty, यस। तो लेकिन ओवरऑल तो थर्ड वेव है, ओवरऑल थर्ड वेव है मीन्स, तो <clears throat> means जाना तो बहुत ऊपर है bank nifty, जाना बहुत ऊपर है, सिक्सटी थाउजेंड प्लस जाना है। मैंने ऑलरेडी कहा था कि bank nifty भागेगा, फिफ्टी फाइव थाउजेंड आएगा, ये आएगा, सिक्सटी थाउजेंड आएगा, तो ऑलरेडी फिफ्टी टू थाउजेंड तो आ ही गया आज ऑलमोस्ट, राइट। भागेगा bank nifty. देखो यहाँ पे ओवरबॉट है क्या, नहीं है, इंट्राडे पे है वो साइड कंसोलिडेट एक दिन के लिए कर सकता है, कल के दिन के लिए, उसके बाद वापस भागना है, राइट। फिन nifty का भी वही है सेम, bank nifty फिन nifty दोनों सेम है। देखो ऊपर ब्रेकआउट आ गया हाई के ऊपर, शायद कंसोलिडेट करे, थर्ड वेव में जा रहा है, फिन nifty भी थर्ड वेव में जा रहा है, राइट। फिन nifty भी थर्ड वेव में जा रहा है, तो यहाँ पे शायद फिन nifty bank nifty कल अभी कंसोलिडेट कर, तो कल आप बैंक्स और फाइनेंशियल में तेजी की मत करो। मीन्स आप अगर ऑप्शन बायर हो तो इंट्राडे तो बैंक्स और फिन nifty में मत करो, क्योंकि वहां पे थोड़ा पॉज आ सकता है, थोड़ा साइडवेज कंसोलिडेशन आ सकता है, वहां पे मत जाओ। कल IT करो, IT के स्टॉक कल भागेंगे मोस्टली। IT में क्या हो रहा है देखो, ये वन हो गया, ये टू में जा रहा है अभी, वो सेकेंड वेव कंप्लीट हुआ है क्या वो नहीं पता है हमें, राइट। वो कब पता चलेगा, तो ये इसके ऊपर जाएगा तो फिर सेकेंड वेव कंप्लीट करके थर्ड में भाग गया। जैसे यहाँ पे देखो bank nifty, nifty में जैसे है, bank nifty में जैसे देखो, bank nifty में क्या किया देखो, bank nifty में सेम किया ना, यहाँ पे देखो वन के बाद टू में साइडवेज गया, फिर ब्रेकआउट आ गया, फिर बैंक्स भागे। तो वैसे ही IT का है ये वन हो गया, टू में जा रहा है अभी, जब ये ब्रेकआउट देगा उसके बाद थर्ड में भागेगा वो। तो ध्यान दो IT stock पे, राइट। बाकी के सेक्टर तो नीचे आ रहे थे, देखो ये स्मॉल कैप ये तो ऑब्वियसली यार ओवरबॉट जोन से तो नीचे आएंगे ना थोड़ा बहुत, वो वेव टू में नीचे आ रही है सारे small cap, mid cap, auto, short term पे बोल रहा हूँ मैं, आवरली पे वेव टू बोल रहा हूँ। लॉन्ग टर्म में तो वो फिफ्थ वेव, थर्ड वेव जो भी वेव है उसमें है, अलग अलग इंडेक्स पे अलग अलग वेव चल रही है, राइट। ओके, मिड कैप पे क्या क्या चल रहा है तो मिड कैप दिखा देता हूँ मैं आपको। तो ओ मिड कैप में करेक्शन आ गया, राइट। ऑब्वियसली यार इतना ओवर बॉट है तो करेक्शन तो आएगा ना थोड़ा बहुत। तो I think mid cap third wave में जा रहा है, <laughs> थ्री थ्री एक्सटेंड हो रही है, हाँ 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 हाँ, राइट राइट राइट। ये देखो वन टू, आइडियली मैं क्या पहले ले रहा था वन टू थ्री फोर और फिफ्थ में जाएगा मोस्टली, बट मुझे लग रहा है ये थर्ड एक्सटेंड हो रही है अभी, थर्ड एक्सटेंशन में जाएगी। सो, मैं क्या करूंगा, मेरे पास मिड कैप के थोड़े बहुत ही स्टॉक है, मेरे पास अभी बैंक्स, प्राइवेट बैंक्स, फाइनेंशियल और, और मेटल्स है, और जो मैंने स्टॉक डिस्कस कर रहा हूँ वो है। तो मिड कैप में मुझे लग रहा है कि ये मीन्स यहाँ पे और एक्सटेंशन में जाएगा, ये खत्म नहीं हुआ है। ये हो गया वन टू में जाएगा, फिर थ्री फोर फाइव मीन्स और ऊपर जाना है। मिड कैप में, स्मॉल कैप में सेम चीज है, राइट। स्मॉल कैप में भी वन और मीन्स सेकेंड वेव में करेक्शन में जाके वापस ऊपर जाएगा। ओके, बैंक्स आज सारे ऊपर, देखो एक्सिस बैंक जो मैं आ, मैंने कल डिस्कस किया था कि थर्ड वेव में जाएगा, एक्सिस आईसीआई थर्ड वेव में जाएगा, राइट, कल डिस्कस किया था। एचडीएफसी बैंक देखो कहाँ से कहाँ तक आ गया, हमने यहाँ से यहाँ पे डिस्कस किया है, राइट। अभी बाइंग आएगी एचडीएफसी में, थोड़ा कंसोलिडेशन हो सकता है, कोटक में कंसोलिडेशन हो सकता है, कोटक में नहीं होगा कंसोलिडेशन, कोटक में ऑलरेडी कंसोलिडेशन हो गया, कोटक में तेजी आएगी, राइट, कोटक भागेगा। एसबीआई में तेजी आएगी, एसबीआई भागेगा, राइट। आईडीएफसी में कंसोलिडेशन हो सकता है क्योंकि उसका ब्रेकआउट है। IT stock में डिस्कस करने वाला हूँ, तो let's see Infosys.
तो कल के लिए कौन से स्टॉक है, कल के लिए या नेक्स्ट चार पाँच दिन के लिए या चार पाँच मंथ के लिए, तो बैंक्स तो है ही ऑब्वियसली। प्राइवेट बैंक, बैंक्स में प्राइवेट बैंक बिल्कुल पीएसयू बैंक में भी आएगी तेजी, आएगी डेफिनेटली, बट उसमें थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। अभी बैंक में चल रहा है ना, पीएसयू में भी आएगी तेजी, लेकिन पीएसयू फिफ्थ वेव में है और प्राइवेट बैंक थर्ड वेव में है, तो जो थर्ड वेव में है उसको ज़्यादा, अ, अच्छा प्रेफरेंस दे दो आप, राइट। इन्फोसिस अभी आईटी भी थर्ड वेव में है, अभी कुछ कुछ स्टॉक थर्ड में है, कुछ कुछ फिफ्थ में है आईटी के, तो ये थर्ड में है इन्फोसिस, तो इन्फोसिस भागेगा जोर से। ये अभी देखो ये वन हो गया यहाँ पे, आइडियली ये देखो ये वन हो गया, ये टू हो गया, और शॉर्ट टर्म में ये वन हो गया, ये सेकंड में अभी चल रहा है। जब ये कंसोलिडेशन ब्रेक करके ऊपर जाएगा तो फिर थर्ड में जाएगा Infosys, right. Same with TCS. अभी देखो ये यहाँ पे एबीसी करेक्शन हो गया, उसके बाद ये वन हो गया, सेकंड में जा रहा है। तो आप टीसीएस कब बाय करो? आप अगर स्विंग ट्रेडर, देखो मैं इंट्राडे वालों के लिए मेरे स्टॉक है ही नहीं भाई, इंट्राडे करो ही मत आप। आपको करना है तो स्विंग ट्रेडिंग करो या तो इन्वेस्ट करो, राइट। तो टीसीएस कब करोगे? तो टीसीएस ये हाई के ऊपर क्लोज आने दो, उसके बाद ले लो ये लो की स्टॉप लॉस से वो ऊपर भागेगा, राइट। विप्रो में क्या करेगा होगा, तो विप्रो में ऑलरेडी भाग रहे हैं, <laughs> विप्रो में तो ऑलरेडी ये देखो वन हो गया, टू हो गया, थर्ड में भाग रहा है, तो वो जाएगा ऊपर। विप्रो ले ही सकते हो आज की लो की स्टॉप लॉस से ही, या फिर कल की लो की स्टॉप लॉस से ये न्यू हाई पे जाएगा। मैं स्विंग ट्रेडर्स के लिए बोल रहा हूँ मैं, ये B T S T S T B T मैं करता नहीं हूँ, मैं नहीं करता। ये जितना शॉर्ट टर्म में जाओगे ना वो जुगाड़ है। हाँ, सट्टा सट्टा मत करो भाई, शॉर्ट टर्म इज सट्टा, सट्टेबाजी मत करो। मैं करता हूँ ऑप्शन बाइंग करता हूँ मैं, बट मेरा स्किल है भाई, उतना एक्सपर्ट होना चाहिए आपको, राइट। तो सट्टेबाजी मत करो, आप स्विंग ट्रेडिंग करो, आप इन्वेस्टिंग करो, मोमेंटम ट्रेडिंग करो, but B T S T S T B T ऐसा सब ऐसा सब मत करो। <laughs> सॉरी यार, ब्रोकर थोड़ी है, मैं ब्रोकर नहीं हूँ ना कि B T S T S T B T देते बैठो। टेक एम, तो टेक एम में क्या लग रहा है, तो ये देखो यहाँ पे ब्रेकआउट आ गया, राइट। तो अभी साइडवेज जा रहा है, अगर ये अभी ये लेवल के ऊपर, आज के हाई के ऊपर अगर जाता है तो फिर मीन्स वो थर्ड में जाएगा। क्या हो रहा है अभी, ये वन और टू हो रहा है, बराबर। ये वन हो गया, सेकंड में साइडवेज जा रहा है, तो वो कंसोलिडेशन जब भी कंप्लीट होगा उसके बाद वो थर्ड में ऊपर भागेगा न्यू हाई पे। KPIT is good stock, KPIT भाग सकता है, देखो यहाँ पे ये ब्रेकआउट पे, ये अगर ब्रेकआउट आएगा तो ये भाग सकता है। तो मैं स्विंग ट्रेडिंग ही बोल रहा हूँ, मैं मैं मोमेंटम पे स्विंग ट्रेडिंग बोल रहा हूँ। मीन्स कम से कम एक दो वीक तो रखना है आपको, एक वीक कम से कम रखना है, एक दो वीक से नीचे की मैं देता ही नहीं हूँ। S T B T B T S T करना ही नहीं है यार, क्यों करना है शॉर्ट टर्म, मत करो शॉर्ट टर्म। ब्रोकर देता है शॉर्ट टर्म के कॉल्स यार, एक दिन के कॉल सिर्फ ब्रोकर देता है, क्योंकि उसको पैसा कमाना है आपसे।
आप ट्रेड करोगे तभी तो वो पैसा कमाएगा भाई, वरना कैसे पैसा कमाएगा। मेरे को थोड़ी आपको ट्रेड, आप ट्रेड करोगे मेरे को नहीं पैसा मिलने वाला, और आपको पैसा मिलना चाहिए ना, तो मैं वही बोल रहा हूँ, S T B T B T S T सब बकवास मत करो, ये शॉर्ट टर्म के काम मत करो, स्विंग ट्रेड कर सकते हो या इन्वेस्ट करो, राइट। <clears throat> और ऑप्शन ट्रेडिंग मत ही करो। मैं ऑप्शन के नहीं दिखा रहा हूँ, देखो मैं ऑप्शन ट्रेडिंग आपको बोल ही नहीं रहा हूँ कि कौन सा कॉल करना है, नहीं बताऊंगा क्योंकि बहुत डिफिकल्ट है, ऑप्शन ट्रेडिंग बहुत डिफिकल्ट है। तो देखो ये फिफ्थ वेव में जाएगा, फिर फर्स्ट हो गया, सेकंड, ये जाना चाहिए ऊपर। सी एंड में भी सिमिलर है, ये थर्ड में जाएगा शायद सी एंड, हाँ ये देखो। तो सी एंड में क्या लग रहा है, तो मैं क्या सजेस्ट करूंगा, सी एंड कब लेना है, लो में नहीं लेना है। जब कैंडल ये आज की हाई के ऊपर की कैंडल क्लोज होगी ना, तब बाय कर लो, तब बाय कर लो, भागेगा ऊपर, राइट। हैप्पीएस्ट माइंड अच्छा लग रहा है इन्वेस्टर के लिए, मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया ये सारे। ये देखो ये IT के स्टॉक ना मैंने नीचे से डिस्कस किए थे, यहाँ से, ये मीन्स यहाँ से जब तेजी आ रही थी तभी डिस्कस किए थे, जाके वीडियोस देख लो। तो ऑलरेडी मैंने <laughs> वो दे ही दिए थे नीचे से। अभी हैप्पीएस्ट माइंड में क्या लग रहा है, तो हैप्पीएस्ट माइंड में सेकंड वेव कंप्लीट हो गई, इन्वेस्टर के लिए बोलता हूँ, थर्ड आएगी, ये देखो अभी हैप्पी होंगे, ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, अभी थर्ड में जाना चाहिए आइडियली। और शॉर्ट टर्म टाइम पे ये वन और टू हो गया, ये वन हो गया, देखो नीचे टू में आ रहा है, मीन्स हो गया कि नहीं हो गया पता नहीं। तो ये रेजिस्टेंस जोन है, ये रेजिस्टेंस जोन के ऊपर जब कैंडल क्लोज आएगी तो वो ऊपर की तरफ भागेगा। तो कैंडल क्लोज आने दो यहाँ के, इसके ऊपर 908 के ऊपर, फिर उसके बाद नेक्स्ट तेजी के लिए भाग जाएगा, उसमें ले लो आप, पैसा मिलेगा आपको। H F C L, H F C L में शॉर्ट टर्म में I think profit booking थोड़ी आनी चाहिए। मीन्स मैं एक तो नेक्स्ट ये दो तीन दिन का बोल रहा हूँ, क्योंकि ओवरबॉट जोन में गया है, मेरे पास यहाँ से पड़ा है, आइडियली मेरे पास थर्टी फाइव रुपीज से पड़ा है एच एफ सी एल, वो अलग ही बात है, बट मीन्स लॉग स्केल मेरे पास यहाँ से पड़ा है। एक बार मैंने यहाँ पे एग्जिट किया था ये लेवल पे, और उसके बाद मेरे पास यहाँ से पड़ा है, राइट। एक बार यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग की थी, री एंट्री की, ये दिन पे वैसे ही रखा मैंने, मैंने यहाँ पे री एंट्री की थी, यहाँ पे कुछ नहीं किया, मैं वैसे ही रखा, होल्ड किया मैं, जो होना है होने दो। तो अभी शॉर्ट टर्म में मुझे लग रहा है यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा एच एफ सी एल, उसके बाद तेजी जाएगी, थर्ड वेव बहुत ऊपर जाने वाला है। परसिस्टेंट किसी ने रिक्वेस्ट किया था, तो देखो आई थिंक फिफ्थ वेव में जा रहा है परसिस्टेंस, तो यहाँ पे देखो ये लेवल के ऊपर भागेगा परसिस्टेंट, तो अगर जाता है तो ऊपर की तेजी मिलेगी। एच सी एल टेक में क्या लग रहा है, तो एच सी एल टेक में भी मुझे लग रहा है अगर ये लेवल के ऊपर जाता है, ये वाला देखो अब ये रेजिस्टेंस बन गया है, इसके ऊपर जाएगा तो तेजी मिलेगी एच सी एल टेक में, राइट। सुबेक्स लिमिटेड ये भी पूछा था एक भाई साहब ने, वो देखो भाई मैंने वेव काउंट तो लगा दी है इसकी, देखो ये वन हो गया, ये टू हो गया, थ्री में भागेगा क्या? सो, देखो रिस्क कम है वैसे तो। अब ये unless and until lower circuit में जाए वो नहीं पता मुझे, बट वैसे रिस्क कम है। मैं उसका स्टॉप लॉस क्या सजेस्ट करूंगा, ये ट्वेंटी सेवन के नीचे का स्टॉप लॉस सजेस्ट करूंगा अगर आप लेना चाह रहे हो। लेना चाह, चाह रहे हो तो आइडियली इसके ऊपर ही ले लो, थर्टी वन के ऊपर, तभी तेजी मिलेगी, राइट। मीन्स अगर लंबा खेलना है, लंबा खेलना है, क्या ये थर्ड वेव में लंबा जाएगा तो I don't know, थोड़ा फंडामेंटली वीक है इसलिए मैं सजेस्ट नहीं कर रहा, बट तीन चार परसेंट पैसा अगर डालते हो और वो उसमें रिस्क होता है तो ठीक है, राइट। एप्पल क्या लग रहा है, तो एप्पल में देखो साइडवेज रेंज है, ये रेंज के बाहर जब जाएगा एप्पल तो वो भाग जाएगा, राइट। तो ये अच्छा है एप्पल, राइट। अभी ये कुछ पारस तो ऑलरेडी भाग गया, हमने कब सजेस्ट किया था यहाँ पे, ये यहाँ पे ब्रेकआउट जोन आ रहा था तभी सजेस्ट किया था पारस, ये वेव थ्री के लिए आ, यहाँ पे ही सजेस्ट किया था, राइट। तो वो भाग गया, राइट। सनटेक भी भाग गया, मैंने सनटेक भी डिस्कस किया था, वो भी भाग गया, आज छः परसेंट ऊपर है। मैंने कब डिस्कस किया था सनटेक रियलिटी, मैंने यहाँ पे डिस्कस किया था सनटेक रियलिटी कि भाई वो भागने वाला है अभी। हाँ, मैंने दो तीन वीक में मैं डिस्कस किया, मैं, मैं लास्ट मंथ डिस्कस किया था सनटेक रियलिटी, तो मीन्स वो जा रहा है थर्ड वेव में भाग रहा है। एंजल वन अच्छा लग रहा है, देखो एंजल वन में थर्ड वेव आएगी, ये देखो ये फाइव वेव्स हो गए, अब clear one two three four five, yes. और ये देखो मल्टी ईयर बेस ब्रेकआउट है इसमें, राइट। तो ये भागेगा, ये लेवल के ऊपर जाएगा ना तो आप ले सकते हो, भाग जाएगा। ये नया स्टॉक है एंटोनी वेस्ट, तो ये थर्ड वेव में जा रहा है। देखो क्या हो, ये देखो ये W X Y Z triple correction हो गया, उसके बाद ये फर्स्ट हो गई, सेकंड हो गई, ए बी सी करेक्शन हो गया सेकंड में, और वो अभी थर्ड में जा रहा है। तो उस इसको ध्यान रखो, ये बस भागेगा, ये इन्वेस्टर के लिए, ये मोमेंटम भी आ सकता है ऑब्वियसली, मोमेंटम ट्रेडर्स के लिए भी है, बट मोस्टली मैं ये इन्वेस्टर के लिए दे रहा हूँ। बड़ी थर्ड वेव आएगी। ओ जी जी इंडिया, क्या इसमें वापस तेजी आएगी? तो मुझे लग रहा है आएगी। तो कब बाय करो? तो मैं सजेस्ट करूंगा अगर कल की कैंडल इसके ऊपर आती है ना 161, तो बाय कर लो। स्टॉप लॉस क्या रहेगा? ये ही स्टॉप लॉस रहेगा 136, ज़्यादा नहीं, 136 का समझो।
क्या लग रहा है? मुझे लग रहा है देखो ये हो गया फर्स्ट, ये हो गया उसका सेकंड, और वो थर्ड वेव में जाएगा शायद। आ, बहुत लंबा। हाँ, जी लिमिटेड, क्या ये हो सकता है? क्या ये हो सकता है? मैनेजमेंट कुछ चेंज होने वाली है ऐसा मैंने सुना, कुछ भी जो भी है, बट uh, मेरे ख्याल से देखो ये डब्ल्यू एक्स वाई करेक्शन हुआ है, ये लंबा जा सकता है नेक्स्ट सात आठ साल का, सात आठ साल का व्यू है भाई। ये यहाँ से देखो 2009 से कब तक गया ऊपर, 2018, 9 साल में ऊपर गया। तो यहाँ पे अभी 2024 में है तो 8 साल यानी 2032, तो 2032 तक वो बड़ा तेजी देगा, लेकिन तब तक आप होल्ड कर पाओगे क्या? तो मैं वही वही सजेस्ट करूंगा 161 के ऊपर आप बाय कर लो, तब तक वेट करो। स्टॉप लॉस क्या रहेगा, 136 का स्टॉप लॉस रहेगा और होल्ड करो उसको, राइट। रतन इंडिया अच्छा लग रहा है, रतन इंडिया में थर्ड वेव आ रही है, देखो फर्स्ट सेकंड मैंने यहाँ पे सजेस्ट किया था 44 के आसपास, ये जो ब्रेकआउट आया था तभी सजेस्ट किया, अभी भी खोटा नहीं है, फर्स्ट एंड सेकंड हुआ है, थर्ड में जाएगा वो। एस बी आई कार्ड मैंने कल की वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस किया है, राइट। ये देखो मोस्टली इसका डब्ल्यू एक्स वाई करेक्शन हो रहा है, इसमें भी बड़ी थर्ड वेव आ सकती है। ये शुगर स्टॉक मैंने ऑलरेडी डिस्कस किए, देखो नीचे से बहुत ऊपर आ गए, बजाज, ये सारे ऊपर है देखो शुगर स्टॉक, तो वो थर्ड वेव के कैंडिडेट्स है sugar stock, Bajaj, Balrampur, Bajaj Hindustan sugar, Balrampur, Renuka sugar, ये सारे थर्ड वेव के कैंडिडेट्स है, तो इनमें ध्यान रखो। हाँ, लेकिन शॉर्ट टर्म में ये अभी जो ऊपर है ना, तो शॉर्ट टर्म में कंसोलिडेशन में नीचे आ सकते हैं, हाँ उस पर ध्यान रखो। I think sugar stock में शॉर्ट टर्म में कंसोलिडेशन होगा, थोड़े नीचे आ सकते हैं, प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है और उसके बाद फिर वापस बड़ी रैली आएगी। तो means these are the stocks. I hope आपको वीडियो अच्छे लग रहे हैं, स्टॉक्स मिल रहे हैं आपको, बहुत सारे मैं स्टॉक्स दे रहा हूँ। सीखना है कैसे करना है तो यहाँ पे सीख लो elliott wave. और ऑप्शन बाइंग <laughs> मैं बोल रहा हूँ, सजेस्ट कर रहा हूँ मत करो जब तक नहीं सीख रहे हो। ऑप्शन बाइंग पे भी मैं लाने वाला हूँ कोर्स, लेकिन वेट करना पड़ेगा उसके लिए। और बाकी elliott wave सीख लो आप, मेंटरशिप में आना है तो मेंटरशिप में तो नेक्स्ट बैच में ही आ सकते हो। So that's it from today's update. Keep loving, keep sharing, keep learning, keep earning with us. This is Harsh Dixit signing off until we meet again.